Namskar Dosto, जय श्री राम। कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel The Nationalist Media में आप सभी का स्वागत है। जिन महिलाओं को ये लगता है कि वो इंडिपेंडेंट हैं, वो काम पर जाती हैं, खुद के लिए कमा सकती हैं, उन्हें किसी की आवश्यकता नहीं है, या फिर इसके अलावा अगर ये वोकिज्म की बात ना भी की जाए, अगर इसके अलावा जो ये सोचती हैं कि उनका सशक्तिकरण हो चुका है, अगर वो काम पर जाती हैं, घर भी संभालती हैं, बच्चों को भी संभालती हैं और इसी को सशक्त महिला कहा जाता है, तो वो भूल में है, भ्रम में है। क्योंकि आपके आसपास जो जिहादी प्रवृत्ति के लोग पल बढ़ रहे हैं, वो आपके सशक्तिकरण को नहीं मानते। वो सिर्फ यही देखते हैं कि आप एक वस्तु हैं और जिसका इस्तेमाल वो किसी भी तरीके से कर सकते हैं, जैसे वो अपनी महिलाओं का करते हैं, जैसे उनके यहाँ उनके मौलाना कहते हैं कि किस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए, उसी तरीके की सोच उनके पास आपके लिए है। मतलब उनकी सोच वही है। वो आपको काफिर समझते हैं और उस काफिर को मसलने के लिए, उस काफिर को खत्म करने के लिए, उस काफिर को समाप्त करने के लिए या तो वो कन्वर्ट करेंगे या फिर आपके साथ कुछ ऐसा करेंगे जिसे हम दुष्कर्म की परिभाषा देते हैं। ऐसी ही एक घटना हमारे सामने आई है, क्योंकि मैं पहले भी कह चुकी हूं कि ये जिहादी प्रवृत्ति के लोग आपके आसपास किसी भी रूप में हो सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आप सशक्त हैं और सेकुलर रहकर आप इनसे बच जाएंगी तो शायद आपकी भूल है। अगर आप सेकुलर नहीं हैं तो आपको मालूम है कि आपको अपना शत्रु बोध कैसे करना है। आप हर वक्त इनसे बचकर चलेंगी, आप हर वक्त इनसे दूरी बनाकर चलेंगी। लेकिन अगर आप सेकुलर हैं और आपको लगता है कि किसी के साथ भी व्यापार किया जा सकता है, किसी के साथ भी दोस्ती की जा सकती है, किसी के साथ भी व्यवहार किया जा सकता है कैसा भी, तो आप गलत हैं और भ्रम में हैं। दिल्ली में एक ऐसी घटना हुई है जिसके बाद हमें ये सोचने पर मजबूर होना पड़ा कि क्या महिलाएं सचमुच सुरक्षित हैं। वैसे तो हम सभी जानते हैं कि बहुत सी महिलाएं ऐसी हैं जो इस दुनिया में काम काजी हैं, यानी कि काम करने के लिए बाहर जाती हैं क्योंकि कहीं ना कहीं फाइनेंशियल सपोर्ट देने के लिए जाती हैं, या फिर ये सोचती हैं कि हम अपने आप पर डिपेंड रहें, हमें किसी से मांगने की आवश्यकता ना पड़े। तो इस तरह के काम काजी महिलाएं कई बार देर रात तक भी घर आती हैं। तो उन महिलाओं के लिए एक संदेश है कि कृपा करके अगर आप बाहर जा रही हैं, अगर आप किसी तरह का रिक्शा पकड़ रही हैं, अगर आप ऑटो पकड़ रही हैं, अगर आप बस पकड़ रही हैं, अगर आप कैब भी कर रही हैं, तो कृपा करके आप पहले उनकी आईडी चेक कीजिए कि वो कौन है, और कम से कम इतना सतर्क अवश्य रहिए कि आपके पास कुछ ना कुछ ऐसा अवश्य हो जो आपकी सुरक्षा कर सके। दिल्ली में एक घटना हुई है जिसके तहत एक महिला अपने पति को दिल्ली रेलवे स्टेशन पर छोड़ने जाती है क्योंकि उसके पति ने कहीं बाहर जाना था। अब छोड़ने जाती है तो पहले तय करके आती है कि मैं आपको छोड़ने जाऊंगी तो इसी बहाने मैं एक बार मार्केट चली जाऊंगी ताकि मैं कुछ शॉपिंग कर सकूं, मतलब कुछ सामान लेना होगा उसने घर का या दुकान का या कोई भी सामान लेना होगा। तो उसने सोचा कि मैं छोड़ने जाऊंगी और रास्ते में वहीं पर बाजार चली जाऊंगी और जाकर सामान ले लूंगी। अब वो दिल्ली रेलवे स्टेशन पर पति को छोड़ती है और उसके बाद सदर मार्केट के लिए निकल जाती है। सदर बाजार में वहां एक रिक्शा पकड़ती है। रिक्शा पकड़ती है तो वो सदर मार्केट ले जाने वाला जो बूढ़ा सा आदमी होता है, या ये कहें वो जो जिस भी एज का होता है, पैंतीस से छत्तीस या पैंतीस से चालीस साल उसकी एज रही होगी, उस व्यक्ति ने उस महिला को पीने का पानी दिया। महिला ने अवश्य मांगा ही होगा कि प्यास लगी है भैया कहीं रोक देना। वो व्यक्ति उस महिला को पानी पीने के लिए देता है, लेकिन उसके अंदर चालाकी से नशीला पदार्थ मिला देता है। उस नशीले पदार्थ को पीने के बाद वो महिला बेहोश हो जाती है। उस महिला को एक सुनसान जगह पर ले जाता है और उसके साथ दुष्कर्म करता है। जब महिला को होश आता है तो उसके बाद वो सीधा पुलिस स्टेशन भागती है और जाकर अपनी रिपोर्ट दर्ज करवाती है, अपने पति को भी बताती है, मतलब जो भी उसका परिवार वाले उन सबको बताती है। और उसके बाद वो पुलिस जो है, दिल्ली पुलिस, उस व्यक्ति को गिरफ्तार कर लेती है। इस व्यक्ति का नाम है मोहम्मद उमर। जो महिलाएं देर रात तक काम करती हैं, यानी कि वो अगर घर आने में लेट हो जाती हैं, उनको ऑटो, बस, रिक्शा, कैब वगैरह नहीं मिलता है या कोई और संसा-, कोई भी साधन नहीं मिलता है घर आने के लिए, वो लेट हो जाती हैं, या फिर अगर टाइम से भी निकले तो भी किसी कारण से अगर वो लेट घर आती हैं, तो ऐसी महिलाओं के लिए बहुत ही सुरक्षा की दृष्टि से एक दयनीय, एक चिंतामय, अ, स्थिति है। क्योंकि अगर ऐसे ऐसे लोग रिक्शा चालक होंगे, ऐसे ऐसे लोग अगर ऑटो ड्राइवर्स होंगे, तो कैसे महिला सुरक्षा होगी? एक महिला को पानी पिलाने के बहाने इस तरीके का नशीला पदार्थ पिला दिया जाता है और उसके बाद उसके साथ वो कर्म किया भी जाता है। खैर, इनके यहाँ तो ये चीजें चलती हैं क्योंकि इनके यहाँ तो औरतें हम जानते ही हैं, इनके मौलाना क्या कहते हैं कि औरतें डैश डैश हैं, वो आप लगा सकते हैं क्या है इनकी। परंतु ये किसी भी काफिर के साथ, किसी भी काफिर महिला के साथ कुछ भी करने को तैयार होते हैं, क्योंकि इन्हीं के, इन्हीं के सो कॉल्ड स्कॉलर लोगों ने, मौलाना लोगों ने ये बताया हुआ है कि अगर आप ऐसी स्थिति में हैं कि आपको वो चीज वो बाहर निकालनी है तो आप किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी जानवर तक को नहीं छोड़ते। तो फिर वो तो महिला थी, मौका कैसे चूकता वो, आ गई होगी फीलिंग, मन में आ गया होगा, कर दिया। इसीलिए मेरी महिलाओं से अपील है कि कृपा करके अपने साथ अपना सुरक्षा का साधन, अपने सुरक्षा का कोई भी सामान अवश्य रखें।
आप जब तक जब तक आप पुलिस के पास पहुंचेंगी तो क्या पता तब तक आपके साथ कुछ बुरा हो चुका होगा। इसीलिए जितना हो सके चौकन्ने रहिए। ऐसी किसी भी अ, अनजान लोगों से, या जैसे कि रिक्शा चालक होते हैं, उनकी आईडीज वगैरह देखें, और अगर आपने आईडीज नहीं चेक करनी है तो अपने पास पूरा सामान रखें। सीधी सी बात है, आपकी सुरक्षा पहले आपके हाथ में अवश्य है, उसके बाद जाकर आपके पुलिस या कोई आपको संभालेगी। लेकिन पहले तो अगर आप अकेले हैं तो आपकी सुरक्षा आपके हाथ में ही है। ध्यान रखें कि आप किसका रिक्शा ले रही हैं, खास तौर पर इन चीजों का ध्यान आप अवश्य रखें कि आप किस ऑटो चालक के साथ जा रही हैं, आप किस रिक्शे वाले को पकड़ रही हैं कि आप उसके ऑटो में बैठ रही हैं। इस बात का बिल्कुल बहुत ज्यादा चौकन्ना होकर ध्यान रखना होगा आपको, क्योंकि हम किसी की नीयत के बारे में नहीं जानते कि उसकी नीयत कब पलट सकती है, कब गिर सकती है। जरूरी नहीं है कि सभी बुरे होते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है कि सभी अच्छे होते हैं। हो सकता है आपके पास, यानी कि आप जिसका ऑटो पकड़ रही हैं, जिस दिन आपने वो कैब पकड़ी है उसी दिन वही बुरा इंसान ही आपकी गाड़ी चला रहा हो, बुरा इंसान ही ऑटो चला रहा हो। ये अवश्य है कि आप अपनी सुरक्षा पहले तो स्वयं करें, उसके बाद आप पुलिस के पास जाएं अगर आपको किसी बात का शक भी है, और अपनी बुद्धि का इस्तेमाल पूरा करें। अपनी लोकेशंस वगैरह जो है वो हमेशा किसी ना किसी को बता कर चलें। अपनी जो भी लोकेशन आपकी होती है, आपके परिवार वालों, आपके दोस्तों, जो भी अवेलेबल हो आपके साथ, उन्हें बता कर चलें। वैसे तो हर तरह की पुलिस लाइन एक नंबर जरूर जारी करती है जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। 112 भी एक ऐसा नंबर है जिस पर महिलाओं के साथ कुछ भी अगर गलत होता है तो महिलाएं अपनी अपडेट, जो लोकल लोकेशन की अपडेट होती है वो उस पर अपडेट कर सकती हैं मौके पर, अगर उन्हें कोई शक होता है तो। परंतु फिर भी मैं बार बार कहूंगी कि अपनी सुरक्षा पहले स्वयं करें और फिर सेकंड ऑप्शन आप कुछ भी चूज कर सकती हैं। बाकी आप सब लोग जितने मेरी बात से सहमत हैं, कृपया करके अपने विचार कमेंट में जरूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय श्री राम।